वलूर्ट की सब्सक्राइब फिल्मों में से एक गदर एक प्रेम कथा का सीक्वेल जल्दी रिलीज होने वाला है और इसको लेकर इस फिल्म के मेकर स्टावर तोड़ता यारियां कर रहे हैं तो क्या है गदर टू को लेकर अपडेट्स बताएंगे आपको इस वीडियो में मैं हुगी नहीं पठा तो आप देख रहे हैं फ्राइड़ हाउस को तो महरवान, करदान, पांदान, पीगदान, सुनिये मेरी बात खोल के अपने काँ ए फाल तु बातों में वक्त बरबात मत करो अरे भाईया मैं आपके लिए बहुत बड़ी और दूर्टों सुकून पहुचाने वाली खबर लेकर आया कहना क्या चाहते हो तो खबर यह है कि बॉल्यूट की डूर्टी नहीं यहां को सहारा देने के लिए हमारे तारा सिंग याने की धाई किलो का हाथ याने की सनी पाजी बड़ी पेजी से बॉक्स आफिस की तरब रुक कर रहे हैं जी हैं सनी पाजी की गदर एक प्रेम कथा का सीक्वेल गदर टू जन्दी बॉक्स आफिस पर दस्तर देने वाला है इस पिल्म के मेकर्स तो वहीं हैं गदर वाली अनिल शर्मा और जी स्टूडियो फाल ही में मेकर्स ने गदर टू का मोशन पोश्टर जारी किया है और इसको देखकर दर्शकूं की गदर एक प्रेम कता की पुरानी आदे भी ताजा हो गई आपको याद ही होगा कैसे हमारे सनी पाजी ने अपने धाय धाय किलो के हाथों से पाकिस्तान में हेंड़ पंप खाड़ा था और जब हमारे तारा सिंग ने भरी मस्जिद में अश्राफली को लगता रहा था तो पाकिस्तान से लेकर हिंदुस्तान का कई अश्राफली की पैंट फट गई थी और जब तारा सिंग ने हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगा थे तो थेटर में बेठे हर एक हिंदुस्तानी ने भी पूरी शिद्दत के साथ हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगा और इन नारों की गुँच थेटर के बाहर तक कुँज रही लेकिन हमारा हिं सबसे जादा टिक्ट बीशने का वर्ड रिकॉर्ड भी है जिहां साल 2008 में रिलीज हुई करीब 10 करोड से जादा टिक्ट पेशे गए थे जो कि अपने आप में बल्ड रिकॉर्ड और अगर आज के हिसाब से कमाई की बात की जाए तो इस फिल्म का कलेक्शन पांच हजार करोड के करीब होगा हुँ भाई मारो मुझे मारो मुझे मारो मारो जो कि आज के जमानी की ब् पर लगी पनोती भी खत्म करेंगे और उन फिल्मेकर्स को भी करारा जवाब देंगे जो कि अपनी फिल्मों और मनुरंजन के नाम पर एंटी हिंदत और एंटी नेशनल प्रोपोगंड़ा रहे हैं क्योंकि सनी पाजी का ढाई के लोग हाँ किसी पर पढ़ता है ना तो आपको इंस्ट्राग्राम पर भी मिल जाओंगे मैं वह भी नहीं पाठा को आप देख रहे थे फ्राइडे हाउस को तम बाइबाए टाटा गुडबाए गया